बोले सो निहाल वाई गुरुजी का खाल साव वाई गुरुजी के फते दोस्तों आज हम सब लोग गुरुगोविन सिंग जी के साहिबजादों और माता गुजरी देवी जी की सुप्रीम शहादत माता कुजरी कौर जी की सुप्रीम शहादत को नमन करने के लिए एकठे हुए है हम पूरे दिल से उनकी शहादत को नमन करते हैं और मैं समझता हूँ की शायद मानव जाती के पूरे इतिहास में केवल भारत भारत नहीं पूरी दुनिया के इतिहास में इस किसम की शहादत की दूसरी मिसाल देखने को नहीं मिलती है आज हमारे देश के किसान दिल्ली के बॉर्डर पे यहां पे आए हुए है देश का किसान आज बहुत दुखी है देश के किसान पे मुसीबत आई हुई है इस टाइम हम लोगों को भी कितनी सर्दी लग रही है एक जैकेट पैन रखी है एक स्वेटर पैन रखा है अंदर इनर पैन रखा है मफलर पैन रखा है आप सोचो रात को जब इतनी ठंड हो जाती है खुले आसमान के नीचे सडक के उपर हमारे किसान भाई, माताएं, बच्चे पिछले 32 दिनों से सोने को मजबूर है आखिर क्यूं? सोच सोच के भी दिल काप उठता है चालिस से जादा लोगों की शहादत हो चुकी है यहां पर आज इस मंच के जरिये इतने पवित्र स्थान पे इतने पवित्र मौके पे मैं हाथ जोड के केंद्र सरकार से अपील करता हूँ यह अपने ही लोग हैं हमारे ही लोग हैं हमारे भाई हैं हमारी बहने हैं हमारे बुजुर्ग हैं यह अपने ही देश के लोग हैं इनकी बाते सुनके इनकी मांगें पूरी करके वो तीनों कानून वापस ले लो और इन लोगों के संघर्ष को यहीं खतम करोगा और कितनी शहादत लेना चाहते वाग पता नहीं किस किस तरह की बाते की जा रही हैं तरह तरह से यह सभी सरकारों का एक तरह से हथियार होता है मेरे को याद है जब अन्ना अंदोलन में हम लोग बैठा करते थे हमें भी बदनाम किया जाता था आज किसानों को कहा जा रहा है आतंकवादी है किसानों को कहा जारा राष्ट्र द्रोई है अरे किसान आतंकवादी हो गए और किसान राष्ट्र द्रोई हो गए तो तुम्हारा पेट कौन भरेगा तुमको रोटी कौन देगा उसके बाद सतर साल से किसानों को अपने देश के किसानों को सब ने धोखा दिया सारे नेताओं ने धोखा दिया सारी पार्टियों ने धोखा दिया किसानों ने केवल और केवल धोखा देखा अभी तक सारी पार्टियां कहती थी तुम्हारे लोन माफ करेंगे किसी ने लोन माफ नहीं करे सारी पार्टियां चुनाओ के पहले कहती थी तुम्हारे बच्चे को नौकरी देंगे किसी नौकरी नहीं दी अब ये तीनों कानून लेके आएं इन तीनों कानूनों के जरिये भी इनकी खेती भी छीनना चाते हैं किसान के बास खेती के अलावा तो कुछ होता नहीं है उनकी खेती भी छीनना चाते हैं उनकी खेती भी उठाके बड़े बड़े दो-चार इनके पुझी पती दोस्त हैं उनको देना चाते हैं अगर खेती भी चली गई किसान की तो फिर वो कहां जाएगा और तो तुमने इनके लिए कुछ करा नहीं, खेती करता है बिचारा किसान खेती भी चली गई तो किसान कहा जाएगा फिर तो जितने किसान आप सोच के देखो, इतनी ठंड में अपने घर के बुजुर्गों को और बच्चों को लेके जितने किसान बैठे है वो अपने सर्वाइवल के लिए बैठे हैं, क्योंकि अब आर पार की लड़ाई बन गई है जब खेती भी चली जाएगी और खेती पे बड़े-बड़े कमपनियों का अधिकार हो जाएगा तो किसान के पास कुछ भी नहीं बचेगा तो अपनी खेती को बचाने के लिए बैठे हैं अभी केंद्र सरकार ने इन्होंने अपने सारे बड़े-बड़े नेताओं को उतार दिया मैदान में इन्होंने सारे मंत्री उतार दिये, सारे इनके मुख्य मंत्री उतार दिये, इन्होंने मैदान में आके भाशन दे रहे हैं, इस कानून से किसानों का फाइदा है मैंने इनके सारे भाशन सुने, अभी तक मेरे को एक भी नेता इनका नहीं मिला जो इस कानून का एक भी किसानों को क्या फाइदा होगा, यह बता सके, आप भी सुन ले ना Google पे जाके, YouTube पे जाके, जितने यह बड़े-बड़े नेता आते हैं, सारे क्या कहते हैं, कहते हैं, जी हम बताएंगे क्या फाइदा होगा, बताओ जी, कहते हैं, इससे आपकी जमीन नहीं जाएगी, तो यह कोई फाइदा हुआ, जमीन तो ही आज हमारे पास, इससे आपकी MSP नहीं जाएगी, तो यह कोई फाइदा हुआ, इससे आपकी मंडी नहीं जाएगी, यह कोई फाइदा हुआ, तो फिर कानून क्यों लायो, कानून फाड़के पैंक दो, आज भी न फाइदा नहीं बता रहें वो कह रहें कोई नुकसान नहीं होगा किसानों का कोई नुकसान नहीं होगा तो फाइदा किसका होगा फाइदा उनका होगा यह साफ जाहिर है कि किसानों का कोई फाइदा नहीं है फिर एक फाइदा बताते हैं यह क्या फाइदा कहते हैं अब किसा मन्डी के बाहर पूरे देश में कहीं भी अपनी फसल बेच सकता है बताओ जी कहां बेचें मैंने पूछा इन से मैंने कहा भी भिहार में मन्डी नहीं है 800 रुपे कुइंटल भिकरा है वहां पे फसल तो आप यहीं बता दो साड़े अठारा सो MSP है साड़े अठारा सो से ज़्यादा दाम पूरे देश में कहां भी करा है जहां हमारा बिहार और उतरपरदेश का किसान जाके बेच ले कोई जगे बता दो मंदी के बाहर तो आधा दाम मिल रहा है मंदी के बाहर तो 50% इंदाम भी नहीं मिल रहा तो ये तो कोई फाइदा नहीं हुआ तो फाइदा एक भी नहीं बता पा रहे हैं लोग किसानों को फाइदा केवल और केवल पूंजी पतियों को है केवल तो आज पूरा देश दो भागों में बटा हुआ है एक वो लोग हैं कुछ लोग हैं जो उन पूंजी पतियों को फाइदा पहुचाना चाहते हैं करोडों किसानों का नुकसान करके एक वो लोग हैं जो किसानों के साथ खड़े हैं और चार पांच पूंजी पतियों को नुकसान हो जाए तो क्या फरक पड़ता है अगर करोडों किसानों का फाइ अपने सबसे बड़े जिसको भी इसका पता है वो आ जाए और हमारे किसानों के नेता आ जाएं और पब्लिक में डिबेट कर लें दोनों को किसको ज़्यादा जानकारी है कहते हैं किसानों को जानकारी नहीं है किसान बता देंगे मैंने किसान जथे बंदियों के जितने नेता हैं मैंने इनके भी सारे वीडियो सुने हैं इतने शांदार तरीके से आपको सम्विधान समझा देते हैं इनको सारा सम्विधान पता है इनको सारा कानून पता है मुझे पूरा यकीन है जितना इनको पता होतना तो इनके मंत्रियों को भी नहीं पता हो तो मैं आज चैलेंज करता हूँ एक बार ही दूद का दूद पानी का पानी भी हो जाएगा कि इनके जितने जो भी इनके सबस चल जागा, ये कानून कितने खतरनाक हैं और ये कानून कितने गंदे हैं, तो मैं आज उमीद करता हूँ, इस पवित्र स्थान से की केंदर सरकार और किसानों की शहादत ना करवाए, चालिस से जाधा किसान शहीद हो चुके हैं, और अब इनकी आरपार की लड़ाई है, जल् सानों का संगर्श खतम करवाएं बहुत बहुत शुक्रिया